ओम नमः शिवाय, जय श्री राम, हर हर महादेव। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अधिकतर शिष्य गुरु के चरणों को क्यों नहीं पकड़ पाते, अधिकतर लोग अपने गुरु से क्यों नहीं जुड़ पाते। लंबे समय तक की बात कर रहा हूं। आखिर क्या कारण होते हैं कि एक शिष्य अपने गुरु के चरणों से दूर होता चला जाता है और वो अपने गुरु के चरणों को नहीं पकड़ पाता। परीक्षाएं तो सबकी होती हैं, जब शिष्य गुरु धारण करता है तब भी परीक्षा होती है और उसके बाद भी परीक्षा होती है। पर आज मैं उन कारणों के बारे में बात करूंगा जो बहुत डीप और बहुत गूढ़ जानकारी आपको बताऊंगा, क्योंकि मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको बताता हूं। दादा गुरु मच्छंदर नाथ जी महाराज के 360 शिष्य थे। आप 360 शिष्यों में से कितने शिष्य हैं जिनका नाम आप सुनते हो? मुख्यतः आप बाबा गुरु गोरक्षनाथ जी महाराज का नाम सुनते हो, और बाकी अगर कुछ और शिष्य हैं उनके जिनका आप नाम सुनते होंगे तो मुझे पता नहीं। ऐसे ही बाबा गोरक्षनाथ जी महाराज के 1440 शिष्य हुए, और गोरक्षनाथ जी महाराज के जो 1440 शिष्य उनमें से आप कितनों का नाम सुनते हो? बाबा जाहरवीर गोगा जी महाराज, औघड़नाथ जी महाराज और अन्य कोई, पर क्या सभी का नाम सुनते हो? तो उसी प्रकार से एक गुरु, एक गुरु के बहुत सारे शिष्य होते हैं, पर हर व्यक्ति गुरु के चरणों को नहीं पकड़ पाता, लंबे समय तक नहीं पकड़ पाता। और उसका जो कारण होता है, वैसे हम बाबा गोरक्षनाथ जी महाराज, दादा गुरु मच्छंद्रनाथ जी महाराज के बारे में तो हम बात नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हम कहीं भी, कहीं भी उनसे कंपैरिजन नहीं कर पाएंगे खुद का। हम तो उनके चरणों की धूल का भी कंपैरिजन खुद से नहीं कर पाएंगे। पर हम एक एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं कि अधिकतर शिष्य गुरु से दूर क्यों हो जाते हैं। ध्यान से सुन इस बात को। देखो, गुरु जो है ना, गुरु जो है उनका स्थान आपके इष्ट से भी ऊपर बताया गया, भगवान से भी ऊपर गुरु का स्थान बताया गया है। प्रभु खुद इस बात को बोलते हैं भगवान कि गुरु का स्थान जो है वो सर्वस्व है। और जब आप गुरु धारण करते हैं, शुरुआत में आप जिस व्यक्ति को गुरु धारण करना चाहते हैं, आपके मन में पूर्ण भाव, पूर्ण प्रेम होता है उनके प्रति, और सिर्फ आपका एक लक्ष्य होता है कि ये जो गुरु है ना हमारे, मैं इनको गुरु बनाना चाहता हूँ। चाहे आपने यूट्यूब पर देखा हो, चाहे आपने कहीं भी देखा हो, पर आपके मन में ये होता है कि मुझे इनको गुरु बनाना है। पर जब वो व्यक्ति आपका गुरु बन जाता है, आपको गुरु दीक्षा मिल जाती है, तो आप उनके और करीब चले जाते हैं, आपका लक्ष्य पूरा हो जाता है। और फिर जब आप उनसे मिलने शुरू कर देते हैं, मिलना शुरू कर देते हैं, तो आपको उनके बारे में पता चलता है, उनके पर्सनल जीवन के बारे में भी आपको कुछ पता चलता है। और फिर ऐसे जो शिष्य होते हैं, वो शिष्य जो अध्यात्म से गुरु से जुड़े हैं, भाई आपका और आपके गुरु का जो रिश्ता है वो अध्यात्म का रिश्ता है। पर ऐसे शिष्य फिर क्या होता है, धीरे धीरे अपने आध्यात्मिक रिश्ते को ना समझकर गुरु की या तो जो उनके रहन सहन है उनकी पर्सनल लाइफ में एंट्री करना शुरू कर देते हैं, उनके अवगुणों को देखना शुरू कर देते हैं। देखो, गुण अवगुण सभी में होते हैं, कोई भी व्यक्ति पूर्ण नहीं है। अगर हम ये कह दें कि कोई व्यक्ति जो है वो पूर्ण है, उसके अंदर पूर्ण गुण है, तो ऐसा कभी नहीं हो सकता।
पर आप फिर अपने गुरु के अंदर अवगुण देखना शुरू कर देते हैं, क्योंकि आप गुरु को गुरु नहीं मानते, गुरु को एक सामान्य व्यक्ति मानते हैं, गुरु को आप इंसान मानते हैं। आपने गुरु एक व्यक्ति को बनाया है, आप ये अपने हृदय के अंदर रखना शुरू कर देते हैं, क्योंकि इंसान के अंदर तो अवगुण होते ही होते हैं। पर जब आप ऐसा सोचना शुरू कर देते हैं, उसके बाद आप अपने गुरुओं से दूर होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि आपका दिमाग फिर अध्यात्म में नहीं चलता, फिर आपका दिमाग इन चीज़ों को भी ध्यान देता है कि गुरु क्या करते हैं, क्या नहीं करते हैं, कितना कमाते हैं, क्या खाते हैं, कैसी उनकी लाइफस्टाइल है, उनका परिवार कैसा है, इन सब चीज़ों में आपका दिमाग लगना शुरू हो जाता है। जबकि सच्चाई ये थी कि आपका आपके गुरु से रिलेशन अध्यात्म का था। आप अध्यात्म में उनको कितना ज्ञान है, अध्यात्म वो कितने आगे हैं, ईश्वर के कितने करीब हैं, आपको इन चीज़ों के बारे में जानना चाहिए था। आपको आपको कौन सी साधनाएं सीखनी है गुरु जी से, कौन सा ज्ञान लेना है, कौन से प्रश्न आपको अपने गुरु भगवान से पूछने हैं, आपको इन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए था। पर फिर आप क्या करते हो, गुरु की गुरु को एक आम इंसान समझना शुरू कर देते हो और फिर आपकी दूरियां बढ़ना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि जो रिस्पेक्ट, जो सम्मान आपके हृदय में उस समय था जब आपने गुरु धारण नहीं किया था, वो सब मिट्टी में मिल जाता है। फिर आप उनको ऐसे हल्के में लेना शुरू कर देते हैं, जबकि सच्चाई ये नहीं है। सच्चाई ये है कि आज हमने भी गुरु धारण किया है। हो सकता है आप जितने बच्चे वीडियो को सुन रहे हैं और हमारे शिष्य भी इस वीडियो को सुन रहे होंगे, उन्होंने भी गुरु धारण किया है, तो उनको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि उन्होंने जो गुरु बनाया है, गुरु जो होते हैं वो बाबा भोलेनाथ हैं। गुरुओं में गुरु बाबा भोलेनाथ हैं। और बाबा भोलेनाथ, क्योंकि जब आप गुरु को बाबा भोलेनाथ देखना शुरू करते हैं ना, गुरु में गुरु में जब आप भगवान शिव को देखना शुरू करते हैं, तब आप अध्यात्म मार्ग से जुड़ पाते हैं, तब आप हृदय के साथ अपने गुरु की सेवा कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि उस समय, क्योंकि भगवान में कमियां नहीं होती कभी भी, आप भगवान में कमियां नहीं निकाल सकते, पर हाँ इंसान में कमियां निकाल लेते हो। इसीलिए लोग अपने गुरु के चरणों से दूर होते चले जाते हैं और कई बार वो अलग-अलग जगह से ठोकर खाकर फिर गुरु की शरण में आते हैं, माफ़ी मांगते हैं, गुरु जी मुझे माफ़ कर दीजिए, ये वो जो भी है। या कई बार वो भटक कर अन्य लोगों के पास चले जाते हैं, जी हमें गुरु धारण करनी। तो ये चीज़ें होती हैं जो एक व्यक्ति को गुरु के चरणों से दूर करती हैं। दूसरी बात यह है कि जो शिष्य हैं, जो गुरु धारण करते हैं, उनकी महत्वाकांक्षा अलग-अलग होती है गुरु धारण करने के लिए। जब वो गुरु धारण करने के लिए जाते हैं तो उनके हृदय में, उनके मुख पर कुछ और होता है, पर उनके हृदय में कुछ और होता है। उनके मुख से अगर आप उनसे पूछो कि आप क्यों गुरु धारण करना चाहते हैं, तो वो एक शब्द बोलते हैं, क्योंकि उनको अभी गुरु धारण दीक्षा मिली नहीं ना, तो वो एक शब्द बोलते हैं कि गुरु जी हम भक्ति पाना चाहते हैं, हम अपने इष्ट के और करीब जाना चाहते हैं, पूजा भक्ति लोक कल्याण के लिए कुछ करना चाहते हैं। पर जब गुरु दीक्षा मिल जाती है तब उनके ऐसे ऐसे प्रश्न सामने आते हैं कि गुरुजी हमारे घर में लड़ाई हो रही है, गुरुजी मेरे शरीर में जो है ना तबीयत खराब हो रही है, मेरे को बुखार हो रहा है, ठीक है, इस प्रकार के, या मेरे पे कर्ज चढ़ रहा है, इस प्रकार के। तो भैया आप गुरु से जुड़े, गुरु से अध्यात्म के लिए जुड़े हो आप, ना कि इन चीज़ों के लिए कि गुरु आपकी तबीयत को ठीक करेगा, गुरु आपके कर्जे को उतारेगा, इस चीज़ के लिए नहीं जुड़े। तो इस चीज़ को लोग समझ ही नहीं पाते और मैक्सिमम लोग जो है वो अपने स्वार्थ के लिए गुरु से जुड़ते हैं और फिर बाद में जो है वो पछताते हैं बहुत ज़्यादा, बाद में वो बहुत ज़्यादा पछताते हैं इस चीज़ को लेकर। और जब गुरु को ये चीज़ें पता चलती हैं तो जब गुरु ये मतलब छोड़ देता है, क्योंकि गुरु जो होते हैं ना वो जैसे हम हैं तो हम तीन बार समझाते हैं अपने शिष्य को, एक बार, दो बार, तीन बार समझाएंगे, अगर वो मानेगा ठीक है, उसके बाद में फिर हम छोड़ देते हैं उसको। छोड़ने का मतलब ये है कि भैया तू अपने काम से काम रख, हम अपने काम से काम रख। तो फिर गुरु भी आप पर ध्यान देना बंद कर देता है। यानी एक बार तो आपने गलतियां करी, ठीक है, उसके बाद में फिर आप अपनी गलती को गुरु पर थोपते हैं कि गुरु जी हमें कुछ सिखा नहीं रहे, जबकि आप अपना नहीं बताते कि आप अलग अलग चौकियों पर अलग अलग लोगों के पास घूम के आ रहे हैं, आपने गुरु को समझा ही नहीं कुछ भी, और उसके बाद जब आपको ठोकर लग जाती है तब आप गुरु के चरणों में पड़ते हैं। तो फिर जब उस समय भी, फिर जब आप गुरु को इंसान समझ रहे हैं, फिर गुरु भी आपको इंसान की तरह व्यवहार करता है कि भैया जब तुम पहले ही गलती करके आ रहे हो तो कहाँ तक समझाए। तो इसलिए लोग गुरु के चरणों से दूर होते चले जाते हैं। आपको इन चीज़ों को बहुत भली भांति समझ लेना चाहिए। अगर आपने गुरु बनाया है तो अपने हृदय के साथ अपने गुरु भगवान के चरणों में सच्ची श्रद्धा रखिए, साथ साथ में बाबा भोलेनाथ का स्वरूप ही उनमें देखिए। जब आप ये देखते हैं और अध्यात्म से जुड़िए, ना कि अपने भौतिक जीवन को गुरु पर टालिए। तो मुझे आशा है ये महत्वपूर्ण जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। पहली बार चैनल पे हैं तो shiv kripa चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए जितना हो सके। इस जानकारी को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, ताकि जो लोग इस प्रपंच में फंस जाते हैं, परेशानी फंस जाते हैं, उनको सही राह मिल सके। हमारा shiv kripa चैनल, शिव साधना केंद्र और shiv kripa परिवार, तीनों चैनल हमारे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, जय सिया राम, हर हर महादेव।